नबस्ति दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जिस सक्षित के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, उन्हें जेपी और लोकनायक के नाम से पूरा विश्व जानता है जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम जैप्रकास नरायन की जीवनी को देखेंगे जब प्रकास नरायन भारत के एक स्वतंतिता सेनारी समाथ सुधारक के रूप में जाने जाते हैं जब प्रकास नरायन एक भारतिय स्वतंतिता सेनारी समाथ सुधारक और राशनेता थें जब प्रकास नरायन का जनम 11 अक्टूबर 1902 को बिहार के सारंज लेके सिताब देरा गाउं में हुआ जब जब प्रकास नरायन 9 साल के थें तब वो अपना गाउं छोड़कर कॉलेजेट स्कूल में दाखिले के लिए पटना चले गए अब एक बहुत रोचक घटना होई 1920 में मौलाना अब्दुल कलाम आजाद के भाषन से प्रभावित होकर उन्होंने पटना कॉलेज छोड बिहार विद्या पीट में दाखिला ले लिया तक्षा के प्रतिय उनकी रूची बहुत अधिक थी बिहार विद्या पीट में पढ़ने के पश्चात सन 1922 में जे प्रकास नरायन आगे पढ़ने के लिए अमेरिका चले गए अमेरिका जाकर उन्होंने जनवरी 1923 में बर्कले विश्विद्याले में दाखिला लिया रोचक बात ये है कि परहाई का खर्चा उठाने के लिए उनके पास सुवधाय नहीं थी इसलिए उन्होंने खेतों कंपनियों और रेस्टोरेंट आदी में कारे किया इसी दोरान उन्हें स्रमिक वर्क की परिशानियों का ज्यान हुआ और इसके पश्चात उन्होंने एमे की डिगरी हासिल की पर पीएचडी पूरी ना कर सकें क्योंकि माता जी का तब्ये ठीक ना होने के कारण उन्हें भारत वापस लोटना परा सन 1929 में जैप्रकास नरायन अमेरिका से परहाई अधूरी छोड़कर वापस एंडिया आएं उस समय गांधी और जवाहलाल नहरू के तरफ से चल रही स्वतंतिता सिनानी की पूरी लराई अपने चरम सीमा पर थी गांधी और नहरू के संपर्क में आने के बाद जाप्रकास नरायन भी इस पूरी स्वतंतिता संग्राम का हिस्सा बने 1932 में समिने अवग्या अंदोलन के दौरान जब गांधी नहरू समीत अनि महत्पूर्ण कॉंग्रिसी जेल चले गए थे तब उन्होंने भारत में अलग-अलग हिस्सों में आंदोलन को दिशा दी बिटिस सरकार ने अंतता उन्हीं भी मद्रास में सितंबर 1932 में गिरफ्तार कर लिया समेट विटिय विश्व्यूद का था उसके दौरान बिटिस सरकार के खिलाफ आंदोलन भारत में चल रहे थे इसमें ऐसे अभियान चलाई जा रहे थे जिससे सरकार को मिलने वाला राजस्वे रोका जा सके जैप्रकाश नरायन इस आंदोलन में बरचर कर हिस्सा ले रहे थे और इसी दौरान उन्हें फिर से गिरफ्तार किया गया उन्होंने स्वतंतिता संग्राम के दौरान हथियारों की उपियोग को सही समझा, उन्होंने नेपाल जाकर आजाद दस्ते का गठन किया, उसे परिक्षिन दिया, उन्हें एक बार फिर पंजाब में चलती ट्रेन में सितंबर उनीसो अटालिस में गिरफ्तार कर लिया, जब डॉक्टर लुहिया और जेपी की रिहाई नहीं होती है, तो कोई भी समझोता मुम्किन नहीं है, इस अपील पर 1946 में दोनों को आजाद कर दिया गया, आजादी के एक दसक बात तक जैप्रकास नरायन, पॉलिटिक्स में सक्रिया रहे थे, मगर उसके बाद, राजनीती उन गिर्ते स्वास्त के बावजूद उन्होंने बिहार में सरकारी प्रस्टाचार के खिलाफ आंदोलन किया, और शुरुवात करी संपून क्रांटी की, संपून क्रांटी जेप्रकास नरायन का विचार वनारा था, जिसका अहवान उन्होंने इंद्रा गांधी की सत्ता को समपून कुरांती होती है कि पत्ना के अतिहासिक मैदान में जैप्रकॉस नराएं ने संपून क्रांथी का हवान किया मैदान में उपस्थित लाखों लोगों ने जाध पात तिलक धहेच और भेद बाव छोड़ने का संकल्प किया उसी मैदान में हजारों हजार ने अपने जनों तोर दिये और नारा गुंजा था जात्पात तोर दो दिलक दहे छोर दो समाज के प्रवाह को नई दिसा में मोर दो जेपी के नाम से मस्हूर जैप्रकास नरायन घरगर में क्रांती का प्रयाय बन चुके थे लालुयादव नितीश कुमार चंदर सेखर राम विलास पासवान जैसे आज के नेता इस पूरे क्रांती से ही जन में थे और उनको एक नई दिशा मिली थी संपून क्रांती पर जैप्रकास नरायन जी का कहना था संपून क्रांती से मेरा तात्पर्य समाथ से सबसे अधिक दबे कुछले व्यक्ति को सत्ता के सिखर पर देखना है 1975 में इस क्रांती के विरोध में इंद्रा गांधी ने आपात काल की घोशना की जिसके अंतरगर जेपी सहित 600 से भी अधिक विरोधी निताओं को बंधी बनाया गया और प्रिस पर सेंशर सिप लगा दिया गया जेल में जेपी की तबियत और खराब होई साथ महीने बाद उनको मुक्त कर दिया गया 1977 में जेपी के प्रयास से एकजुट विरोधी पक्ष ने इंद्रा गांधी को चुनाओं में हरा दिया जेप्रकास नरायन का निधन उनके निवास स्थान पटना में 8 अक्टूबर 1989 को हिरे की बिमारी और मधुमेह के कारण हो गया जेप्रकास नरायन के संवान में उस समय के प्रधान मंत्री चौधी चरन सिंग ने उनके मित्यू के पश्चाथ साथ दिन का राष्ट्रिय सोग भोसत किया मित्यू के बाद सन 1998 में इनको भारत का सर्विस से संवान दिया गया जो की भारत रत्म है झाल झाल